सब्सक्राइब कीजिए चैनल को और दबाईए इस बेल आइकन यानी घंटी को और पाएं लेटिस्ट वीडियो सबसे पहले नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका हेल्थ जागरण में मेरा नाम है शालिनी और अभी आप देख रहे हैं न्यूटिशन ग्यान दोस्तों दुनिया में गुलाब को सबसे सुन्दर फूल माना जाता है गुलाब के तेल में डिप्रेशन को कम करने वाले एंटिसेप्टिक, एंटिस्पास्मडिक, एंटिवाइरल, सिट्रेजिंट और एंटिबायोटिक जैसे गुण पाये जाते हैं तो आईए जानते हैं ग गुलाब का तेल आत्मसम्मान, आत्मविश्वास और मानशिक ताकत को बढ़ाने में मदद करता है एक एंटिडिप्रेसेंट के रूप में यह अफसाद और चिंता को दूर करने में बहुत मददगार होता है यह सूजन से जुड़ी समस्याएं जैसे माइक्रोबियल संक्रमन, जहरीले पदार्थों के कारण अपच और निर्जली करण की वज़ा से सूजन में भी फायदे मद होता है इससे गठिया और उससे जुड़ी परेशानियों को भी कम करने में मदद मिलती है आप साधरन एंटिसेप्टिक लोशन के बजाए गुलाब के तेल से भी घाओं का इलाज कर सकते हैं बाहरी रूप से गुलाब की तेल को घाओ पर लगाने से उनमें सेप्टिक बनने और संक्रमर से बचाने में मदद मिलती है गुलाब के तेल की सुगंद आपको उत्तेजित कर सकती है और साथ ही यहाँ कामेक्षा को बढ़ाने में मदद करता है यहाँ यौन रोग इस्तंबन दोश आधी के लक्षणों को कम करता है नमबर पांच संक्रमर से बचाए यहाँ एक अच्छा जिवानु नाशक है यहाँ कोलन, पेट, आंतों और मूत्रपत के इलाज के साथ साथ तवचा, कान, आखों और घावों पर बाहरी संक्रमरों का इलाज करता है नमबर छे, स्किन के लिए जो लोग अपने लुक की परवा करते हैं, उनके लिए गुलाब का तेल लाबकारी होता है यहाँ फोडे, मुहासे और तवचा पर पॉक्स के निशान को कम करता है नमबर साथ, ब्लड प्यूरिफिकेशन में गुलाब का तेल सरीर से जहरीले पदार्थों को निकाल कर रक्त को सुद्ध करने में मदद करता है नमबर आठ, पिरिएट्स में यहाँ हार्मोन शाव को उत्तेजित करता है, जो मासिक धर्म को ट्रिगर करता है यहां बाधित और अनियमित माशिक धर्म से पेडित महिलाओं के लिए विशेस रूप से प्रभावी है गुलाब का तेल तंत्रिकाओं के लिए एक टॉनिक के रूप में कार्य करता है यहां आपकी चिन्ता को दूर करने में मददगार होता है यहां पेड के समस्याओं जैसे पेड के सूजन और पेड के संक्रमट से बचाता है यहां आपको पेड के अलसर से भी बचाता है जो अक्सर पेड में अधिक एसिट की वज़ा से विक्सित होता है अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें और अगर आप नए हैं तो हमारे इस चैनल हेर्थ जागरण को सब्सक्राइब कर लीजिए फिर मिलेंगे किसी नई वीडियो में तब तट के लिए स्वस्त रहिए और खुश रहिए